अस्सलाम वालेकुम dear students, hope you are all fine. Students, आज हम स्टार्ट करेंगे यहाँ से। कल हमने कुदरती गैस ये जो टॉपिक है वो स्टार्ट किया था और इसे में हमने पढ़ा था कि किस तरह से इंसान ने कुदरती गैसों का दरियाफ़्त किया है। कुदरती गैस दरअसल कई गैसों का मजमुआ होती है। कुदरती गैस क्या होती है? दरअसल में बहुत सारे गैसों से बने होते हैं, बहुत सारे गैसों का जमा होती है, जिसमें ख़ुसूसन मीथेन और ईथेन की मकदार ज़्यादा है। और जिसमें क्या होता है, कुदरती गैसों में ज़्यादातर मीथेन और ईथेन ज़्यादा होते हैं। ये जो दो मीथेन और ईथेन है, ये दोनों क्या है, दो गैसों के नाम है, नेचुरल गैसेस के नाम है। कुदरती गैसों में ज़्यादातर क्या होता है, मीथेन और ईथेन की मकदार होती है। इनके अलावा मीथेन और ईथेन के अलावा इनमें क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड, हाइड्रोजन सल्फाइड और नाइट्रोजन गैस भी होती है। तो ये सारे भी गैस है। तो इन सारे जो मीथेन और ईथेन है, इनके अलावा इनमें कार्बन डाइऑक्साइड भी होता है, हाइड्रोजन भी होता है, सल्फाइड भी होता है और नाइट्रोजन गैस भी होती है। कुदरती गैस आमतौर पर ज़मीन के अंदर पड़े हुए मुर्दा हैवानात और नबातात जिन्हें रोशनी और हवा नहीं मिलती के गलने सड़ने से पैदा होती है। और ये जो कुदरती गैस है वो कैसे बनते हैं? ये ज़मीन के अंदर जो मुर्दे हैवान होते हैं, मुर्दे जानवर, मुर्दे जो प्लांट्स होते हैं, उन पे जब रोशनी नहीं पड़ती है ज़मीन के अंदर और उन्हें पानी नहीं मिलता है, हवा नहीं पड़ता है उन पे, तो ये गलने सड़ने की वजह से, इनके सड़ने की वजह से क्या बनते हैं, कुदरती गैस बनती है। तो कुदरती गैस कहाँ होते हैं? ज़मीन के नीचे, <clears throat> जिसे ज़मीन से कुआँ खोदकर हासिल किया जाता है। ये गैस बेरंग और जहरीली होती है और आग बहुत जल्दी पकड़ती है। और ये जो गैस है ये ज़मीन के अंदर होता है, तो ज़मीन से हम कुआँ खोदकर कुआँ खोदकर हासिल करते हैं। और ये जो गैस होता है जो ज़मीन के अंदर जो कुदरती गैस होता है, उनका ना कोई रंग होता है और ये बहुत जहरीले होता है और इनको बहुत जल्दी आग पकड़ती है, यानी कि इनको जल्दी से आग लग जाती है। तो आज इतना ही, कल यहाँ से स्टार्ट करेंगे। कुदरती गैस क्या होता है? कुदरती गैस बहुत सारे गैसों का मजमुआ होता है जिसमें मीथेन होता है, ईथेन होता है और इसके अलावा कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन, सल्फाइड और हाइड्रोजन होता है उसमें और ये ज़मीन के अंदर से हम निकालते हैं कुआँ खोद के। और ये कैसे बनते हैं? मुर्दे हैवानात और नबातात पे जब रोशनी नहीं पड़ती है ज़मीन के अंदर और हवा नहीं मिलते हैं उन्हें तो वो गलते हैं, वहीं पे सड़ जाते हैं, जिसकी वजह से ज़मीन के अंदर उनका एक गैस बनता है, जिसे हम कुआँ खोद कर हासिल करते हैं। और ये जो गैसेस होते हैं, ये इनका कोई रंग नहीं होता है, बहुत जहरीले होते हैं और ये बहुत जल्दी आग पकड़ती है। तो आज इतना ही, खुदा हाफिज़।